लाक स्यधिक किसानों को 3,716 करोड रुपए के लंबित बोनस की रासी की भुक्तान की जा चुकी है और किसानों के लिए क्रिशिव नती योजना अंतरगत इस बजट में 10,000 करोड रुपए का प्राउधान किया गया है मोधी की गरंटी के तहट इस बजट में हर घर निर्मल जल अभियान को पूरा करने के लिए जल जीवन मिशन में 4,500 करोड रुपए का प्राउधान किया गया है इससे लोग स्वास्यांत्रिकी विभाग का बजट पिछले वर्स की तूलना में दो गुना बढ़ गया है ग्रामिड विकास विभाग के बजट में भी बड़ी ब्रिद्धी हुई है 33 संग्रहाकों को प्रती मानक बोरा 5,500 रुपए की दर्स संग्रहार सुल्क भुक्तान करने का भी निर्णय हमारे सरकार के द्वारा लिया जा चुका है अध्यक्ष महदय हमने संकल्प लिया था कि भूमिहीन क्रिसी मजदूरों को 10,000 रुपए प्रती वर्ष की दर्स से उन्हें सहायता करेंगे इसके लिए इस बजट में दीन रियाल उपाद्ध्याय भूमिहीन क्रिसी मजदूर योजना प्रारंब की जा रही है जिसमें 500 करोड रुपए का प्रावधान किया गया है प्रुटाले की जाच का कार स्रीब्वाइ को सौपने का हमारी सरकार ने निर्नाय लिया है अभविश्य मेंẹ पूर पारद्र सिता के सांथ प्रिच्छा का आयोजन सुनिश्चित किया जाएगा और आवस्यक रिफाम प्रुटाले के जाएंगे यह संकर्प हमारी सरकार ने लिए युवाओं के लिए 36 गड़ उद्यम क्रांती योजना वर्ष दोजार चोबीस पचीस इसी वित्य वर्ष से चालू करने का प्रावधान किया गया है इसी बजट में प्रावधान किया गया है इस्टेट कैपिटल रीजन के विकास की योजना तयार करने के लिए इस बजट में प्रावधान किया गया है अध्यक्ष महदे मोधी की गरंटी के तहट सक्ति पीट पर योजना का डिप्यार और निर्मान कालियों को आगे बढ़ाने के लिए पांच करोड रुपए का प्रावधान किया गया है सांस्कृतिक राश्ट्रवाद और स्री राम लला कि प्रती प्रदेश की जनता की अपार आस्था को देखते हुए हमारी सरकार ने स्री राम लला दर्सन योजना मोधी की गरंटी के तहट चालू किया है और इसके लिए इस बज़ट में 35 करोड रुपए का प्रावधान किया गया है क्रिसी छेत्र के कुछ महत्पूर्ण प्रावधानों का मैं जिक्र करना चाहूंगा राज्य के ग्रामीड छेत्र में किसानों यम भूमी हिन क्रिसी मजदूनों की स्थिति में सुधार के लिए क्रिसी यम सहायत गतिविधियों के प्रोस्तान हेतु समन्वीत प्रयास किया जाएगा क्रिशीरी भाग के बजट में बिगत वर्ष की तूलना में 33 प्रतिसत की वृद्धी करते हुए कुल 13,438 करोर रुपए का प्रावधान किया गए किसानों को साकारियम ग्रामिर बैंकों से ब्याज मुक्त क्रिशीरीन उपलब्ध कराने के लिए पहले 2003 से पहले 15-16 परसेंट की दर से ब्याज दर पे रीर मिलता था जिसे पिछली भाग की सरकार ने सुन्य प्रतिसत तक लाया था और इसी योजना को आगे बढ़ाने के लिए रीर उपलब्ध कराने के लिए 8500 करोड की साक्सीमा निर्धारित की गई है और ब्याज अनुदान के रूप में 317 करोड रुपए का प्रावधान किया गया है अध्यक्ष महदै कृसिय से संबंधित कुछ महतपूर्ण महाविद्यालेओं की स्थापना की जा रही है इस बजट में जो प्रावधान हो मैं आपके समक्ष रखना चाहूँगा अध्यक्ष महदै कुनकुरी जिला जस्पूर में कृसी ब्यवसाय प्रबंधन महाविद्यालेओं अनुशंधान के अंद्र की स्थापना की जाएगी ग्राम चंद्रपूर जिला बल्रामपूर में पोस्ट हार्वेस्ट मैनेजमेंट और प्रोसेसिंग टेकनोलाजी महाविद्यालेओं की स्थापना की जाएगी खडगवा, जिला मनेंद्रगड, चीरमिरी, भरतपूर में कृषी महाविद्याला की स्थापना की जाएगी सिलफिली, जिला सूरजपूर, यहम रायगड में सास्की उद्यानिकी यहमवानिकी महाविद्याला की भी स्थापना की जाएगी प्रधान मंत्री मस्य संपदा योजना अंतरगत ग्राम सतरेंगा में परियतन विकास की दृष्टी से एकवा पार की स्थापना की जाएगी इसके लिए पांच करोर रुपए का बजटी प्रावधान किया गया है क्रिशी में आधुनिक उपकरणों के प्रयोग को बढ़ावा देने के लिए क्रिशी अभियांतर की संचनाले की स्थापना यों राज इस्तरिये नवीन क्रिशी यंतर परिच्छन प्रयोग साला के भवन का भी प्रावधान किया गया है दूर्ग एवं सर्गुजा जिले में क्रिशी अंतरी कारियाला की स्थापना की जाएगी राजशानी कुर्वरकों की जाज के लिए सर्गुजा जिले में गुडवत्ता नियंतरन प्रयोग साला की स्थापना की जाएगी उद्यानिकी को बढ़ावा देने के लिए चवदा विकास खंडों में नवीन नर्शरी की स्थापना की जाएगी यहां पुर्व से संचालित बीश नर्शरीों में अतिरिक्त पद स्रिजित किये जाएगे पसुआव सधाले कुमारपूर यहां मारी सराई जिला मनेंद्रगट चिर्मिरी भरतपूर यहां पसुआव सधाले कोलेंजरिया जिला जस्पूर का पसुची किस साले के रूप में उन्नैन का प्राउधान किया गया है ज़्यक्ष्वादे ग्राम भोरिंग जिला महासमून ग्राम चरोदा जिला सक्ती ग्राम किर्गी जिला राजनन गाओं ग्राम खैरवना जिला मनेंद्रगट चिर्मिरी भरतपूर तर ग्राम मतासी जिला जस्पूर में नवीन हेचरी की स्थापना करके मस्य पालन को प्रफ्रोश सहित किया जाए सीचाई से सम्मंदित कुछ महत्पूर्ण प्रावधानों कम है उलेक करना चाहूं अध्यक्ष मोद है सीचाई रगबे के विस्तार के लिए नवी सीचाई परियोजनाओं हेतू 300 करोर रुपए की रासी का प्रावधान किया गया है संभावित सीचाई परियोजनाओं की सुची में 10 करोर से अधिक लागत के 156 कार्य भी प्रस्तावित किये गए है लगू सीचाई की चालू परियोजनाओं हेतू 692 करोर नामाड कोशिच सीचाई परियोजनाओं के लिए 439 करोर तथा एनिकट एम स्टाव डेम निर्मार हेतू 262 करोर रुपए का प्रावधान किया गया है केलो सीचाई परियोजनाओं की नहरों का काम रायगर जिले में वर्षों से अधूरा था किसानों के खेतों तक पानी पहुचाने के लिए नहर निर्मार के काम को पूरा किया जाएगा इसके लिए 100 करोर रुपए का प्रावधान किया गया है जल संसाधन के बेहतर प्रबंधन हेतू डिजिटल सूचना प्रनाली विक्सित की जाएगी इसके लिए राज जल सूचना केंदर की स्थापना हेतू एक करोर छप्पन लाख रुपए का प्रावधान किया गया है एक टेक्नलाजी का उप्योग है जल संसाधन विभाग में जक्षमोदे सीचाई बानों की देखभाले मरमत के लिए छोटे-छोटे मरमत कारियों के लिए बानों में पानी बहता रहता है ज्यक्षमोदे उसी चीज को ध्यान में रखते हुए राज जय बान सुरक्षा संगठन का प्रिफक से सेटप स्विक्रित किया गया है सीचाई बानों की सुरक्षा के लिए इस बजट में 72 करोर रुपए का प्रावधान किया गया है इससे सीचाई बानों की छमता का धिक्तम उप्योग किया जाना संभव हो सकेगा साकारिता के सेत्र में साकार से समरिध्धी की ओर के दृष्टिकोड को साकार करने के लिए साकारी समितियों की लावप्रदता या मुतपादक्ता को बढ़ाने के लिए हम प्रतिबद्ध है सो प्राथ्मिक प्रिसी साख साकारी समितियों में खाद एवं बीच भंडाराण हेतू गोदाम निर्मान के लिए 26 करोर रुपए का प्रावधान किया गया है चत्तिर राजिसाकारी बैंक द्वारा विशेश प्रकार के आवस्यक प्रसिक्षर संचालित किया जा सकें इसके लिए प्रसिक्षर संस्थान का निर्मान किया जाएगा और इसके लिए इस बजट में पाँच करोर रुपए का प्रावधान किया गया है अध्यक्ष महोदे पंचायतियम ग्रामीर विकास विभाग के अंतरगत इस वर्स के बजट में सत्तर प्रतिसत की वृध्धी करते हुए सत्रा हजार पांस सो उनतीस करोर रुपए का प्रावधान किया गया है प्रणार मंत्री आवास योजना ग्रामीर के अंतरगत जो आवास निर्मार करने हैं उसके लिए इसी बजट में आठ हजाद पीन सो उनतर करोर रुपए का प्रावधान किया गया है ग्रामीर चेतों में रोजगार के अउसर स्रीजित करने हैं तू मात्वा गांधी ग्रामीर रोजगार गरंटी योजना के लिए 2788 करोर रुपए का प्रावधान किया गया है प्रहार मंत्री ग्राम श्रक योजना में नवीन सरकों के निर्माड यो मर्तमान सरकों के संधारान हेतू 841 करोड रुपए का प्रावधान किया गया है स्वचाय तसमोहों के माध्यम से ग्रामीर महिलाओं को रोजगार की गतिविधियों से जोडने के लिए राश्त्रिय ग्रामीर आजिविका मिसन में पास्व एकसट करोड रुपए का प्रावधान किया गया है ग्रामीर छेत्र में स्वच्च भारत मिसन के अंतरगत सामुदाइक सावचालेयों यम कच्रा प्रमंधन की योजनाओं के लिए चार सो करोड रुपए का प्रावधान किया गया है प्रावधान मंत्री जन्मन योजनाओं अंतरगत 19 जीलों में पीवी टीजी वसाहतों को मुख्य मार्ग से जोडने के लिए सरक अंपूल निर्मार हेतू तीन सो करोड रुपए का प्रावधान किया गया है मुख्य मंत्री ग्राम शुरक योजने अंतरगत 12 व्रिहत पुलों सडकों के लिए 94 करोड रुपए का प्राउधान किया गया है मुख्य मंत्री ग्राम गौरव पत्य योजना के लिए 50 करोड रुपए का प्राउधान किया गया है अनुसुचित जाती यम अनुसुचित जन जाती वर्गों का विकास विशेश रूप से कमजोर जन जाती समों के विद्यार्थियों हेतू कबीरधाम, गरियाबंद, कोरिया, बलरामपूर, सरगूजा, धमतरी, गौरेला पेंडरा, मरवाही, जस्पूर यव नरायनपूर में संचालित आवाशी विद्यालेओं के लिए 13 करोड रुपए का प्रावधान किया गया है भवन विहीन, छात्रवास, आश्रमों के 46 भवन निर्माड हेतू, 78 करोड, 10 लाख रुपए का प्रावधान किया गया है पोस्ट मेत्रिक आदिवासी बालक छात्रवास, बलरामपूर, महराज गंज, संकरगड, डिंडो, राजपूर, लखनपूर, कासाबेल, भगीचा, दोकड़ा, बतवली, मनोरा, कोदबा, दुलदुला, पंडरीपानी, तपकरा, तथा नर्मदापूर पोस्ट मेत्रिक आदिवासी बालक छात्रवास, पैकू, दोकड़ा, रवनी, गाला, कोदबा, भागबहरा, लोदाम, दुलदुला, लवाकेरा, पंडिपानी, कासाबेल, बतवली, घाटबरा, नवापारा, लखनपूर, कमलेश्वरपूर, प्रिमेत्रिक आदिवासी जन पोस्ट मेत्रिक आदिवासी बालक छात्रवास, प्रिमेत्रिक आदिवासी जन योजना अंतरगत, जीला रायगड में, नवीन प्रयाष वासी विद्द्यालाज की स्थापना का भी परावधान, इस बजगत में, किया गया है पास संभाग मुख्यालेओं में नवीन इस्टात को तर छात्रवास की स्थापना हेतू दो करोड चालिस लाख रुपए का प्रावधान किया गया है जिला मुख्याले बल्रामपूर में स्वसीटर आदिवासी क्रिड़ा परिशर की स्थापना यूं भवन निर् अच्छा की तैयारी के लिए के लिए द्वारिका में एक यूथ हास्टल हमारी पिछली सरकार के दोरह बनाय गया थद्यक्ष महदै अभी 65 बच्चों को सरकार के दोरह चात्रवित्ति दे कर तैयारी कराई जाती है इन 65 बच्चों के सीटों को सिधा तीन गुना के गरीब कल्यार योजना के तहट देज भर के 80 करोड हिद्गराहियों के लिए नेसुल्क चावल वित्रण की अवधी में पांच वर्ष की वृद्धी करने का निर्णय लिया गया है राज्य सासंद्वारा मुख्यमंत्री खाध्यान सुरक्षा योजना के हिद्गराहियों को आगामी पांच वर्ष तक नेसुल्क खाध्यान उप्लब्ध कराने का निर्णय लिया गया है इस बजट में मुख्यमंत्री खाध्यान साहता योजना अंतरगत तीन हजार चार सो करोड रुपए का प्रावधान किया गया है महिलाओं यह बच्चों में कुपोशन से बचाव है तू फोटिफाइड राइस के वित्रण के लिए 209 करोड रुपए का प्रावधान किया गया है अध्यक्ष महदय पेजल की विवस्था के संबंद में प्रदेश वासियों को पेजल उपलब्ध कराने के लिए पिएची विभाग के अंतरगत गत वर्ष के बजट को लगभग दो गुना बढ़ाते हुए पांच हजार सेटालिस करोड रुपए का प्रावधान इस वर्ष किया गया है इसमें हर घर नल योजना मोदी जी की जो है उसे पूरा करने के लिए पैंतालिस सो करोड रुपए का प्रावधान इस बजट में किया गया है ध्यक्षमोदे जल जीवन मिशन की मौनिटरिंग के लिए दैजबोड राज्य पोर्टल का निर्मान किया जाएगा यहां भी टेक्नलाजी का उप्योग करके हम विवस्था को दुरुस्त करने का प्रयास कर रहे है ध्यक्षमोदे शिकायत निवारन और नए कनेक्षन है तू आनलाइन आवेदन की विवस्था सुरू की जाएगी जल की गुडवत्ता की आनलाइन मॉनिटरिंग सुनिस्चित की जाएगी वाद्रफ नगर जल आवर्धन योजना है तू एक करोड ब्यासी लाग का प्रावधान किया गया है ग्रामों में पेजल प्रदाय हेतू 71 करोड और नल कूपों के नुरक्षण हेतू 110 करोड रुपए का प्राउधान किया गया है नगरी जल प्रदाय योजनाओं के लिए 26 करोड रुपए का प्राउधान किया गया है मात्री सक्ती और नौ निहालों का विकास महतारी वंदर नियोजना अंतरगत सभी पात्र महिलाओं को 12,000 रुपए वार्षिक डीबीटी के माध्यम से भुक्तान किया जाएगा इससे महिलाओं के स्वास पोशाण यम आत्निर भरता में बृद्धी होगी सक्षम आगणवारी केंद्र यम पूरक पोशाण अहार हेतू 700 करोड रुपए का प्रावधान किया गया है पूरो से संचालित समानु देशवाली योजनाओं को समायोजित करते हुए तो बहुत सारी मल्टिप्लिसिटी थी स्कीम्स की अध्यक्ष महोद है उसके करण 10 नवीन अम्रेला योजना प्रावधान की जाएगी इसके लिए 628 करोड रुपए का प्रावधान किया गया है प्रावधान मंत्री मात्री वंदन योजना के लिए 117 करोड रुपए का प्रावधान किया गया है ग्राम पंचायतों में महिलाओं के विकास जम ससक्तिकरण हेतू आयोजित होने वाले कारिक्रमों के लिए महिला सदन बनाने की एक नवी नियोजना हमारी सरकार द्वारा प्रारम की जये गई है इसके लिए 50 करोड रुपए का इस बजट में प्रावधान किया गया है खेल एवम युवा कल्यान पारमपरिक खेलों को पुनर जिवित करने के लिए 36 गड़िया क्रिड़ा प्रोस्थान योजना प्रावधान की जाएगी इसे तू 20 करोड रुपए का बजटिय प्रावधान किया गया है जसपूर जिले के कुनकूरी में मौडन खेल इस्टेडियम का निर्मान किया जाएगा इसे तू 2 करोड रुपए का प्रावधान किया गया है इंडोर इस्टेडियम की इस्थापना हेतू भी 4 करोड रुपए का प्रावधान किया गया है प्रदेश के पांच नवीन जो जीले गठित हुए है इनने पिछली सरकान ने गठित किया है वह जीला कारेलेओं की स्थापना है तू दो करोर पचास लाख रुपए का प्राउधान खेलेओं युवा कल्यार विभाग के अंपरगत किया गया कला, साहित, खेल वं समाज सेवा के छेत्र में युवाओं के युगदान को प्रोसाहित युवा रत्र सम्मान दिया जाएगा इस मद में एक करोड़ पचास लाख रुपए का प्राउधान किया गया है भू राजा सुभिवस्था का सुद्रिधी करन रायपूर, बिलासपूर और दूर्ग जीले में राजा सुप्रकरणों के सिख्र निदा करन हेतू तहसिलदार और नायब तहसिलदार के अतरिक्त न्यालेओं की इस्ठापना की जाएगी अध्यक्ष महोद है रायपूर तहसिल ऐसे तहसिल अध्यक्ष महोद है जहां बस्तर संभाग के सभी जीनों में जीतने राजा सुप्रकरण नहीं है उससे ज्यादा एक एक तहसिल पर हैं इसलिए वहाँ पे अतरिक्त पत्ष्रिजित करके राजा सुभिवस्था को दूरुस किया जाएगा इस किया जाएगा नगरी छेत्रों में एक अनुपात 500 के स्केल पर भूमी का नवीन सर्विक्षार प्रारंब किया जाएगा इससे सारी छेत्रों में छोटे भुखंदों को भूनक्षे पर दर्ज किया जाना संभव हो सकेगा गुववी लेखों को सिविल नियालयों से लिंक क प्रक्रणों में पारित आधेशों के परिपालन में घूत homeland का सुधारकारिय आलाइन प्रक्रिया से संभव हो सके गाए घूमी ब्यप्यवर्टन की प्रक्रिया को और्लाइन एम सरल बनाय जाएगा गानुन वियुस्था का सुधुरिह करन की मजबूती लिए राज्य पुलि पुलिस बल के लिए उच्च गुरुवत्ता युक रेडी टू इट फूड की विवस्था हेतू बजट में प्रावधान किया गया है नक्सल प्रभावी छेत्रों में तैनाज जवानों की सुरक्षा की दृष्टी से स्पाइक रजिस्टेंट गूट देने के लिए बजट्र साइबर क्राइम के प्रक्रणों की संख्या में बृध्धी को देखते हुए कभीर धाम कोर्भा राजनान गाओं यहम राइगड जिले में चार नवीन साइबर पुलिस थानों की स्थापना के लिए बजट में प्रावधान किया गया है सीमावर्ती जिलों में मानव तसकर जाना की स्थापना का भी प्रावधान इस बजट में किया गया है डायल 112 की सुविधाओं का पुरे प्रदेश में विस्तार किया जा रहा है इस कार्य के लिए 149 करोड रुपए का प्रावधान किया गया है अगनी समन यहम आपात कालिन सेवाओं के अंतरगर तीन जिलों ह जेतू वाटर टेंडर फोर्म टेंडर वाटर बाउजर क्रय किये जाएंगे इसके लिए 14 करोड 70 लाख रुपए का प्रावधान किया गया है जेल में रहने वाले बंदियों को उनके परिजनों से बास्चित करने की सुविधा उपलब्द कराने के लिए आठ जीला जेल सम आठ उप जेलों के प्रिजन कॉलिक सिस्टम लगाए जाएंगे इसके लिए एक करोड 16 लाख रुपए का प्रावधान किया गया है जेलों की विवस्ता संबंधित विभिनकारिय जैसे बंदी बैरक सीसी रोड अवासिय भवन यवं बाउंडरी वाल निर्माड हेतू 32 करो प्रावी छेत्रों में वे रह सकें इसके लिए 139 करोड रुपए के पुलिस चावपी ठाना जेम अन्य भवनों के निर्माड हेतूं के 70 करोड का प्रावधान किया गया है नियाय विवस्ता का सुद्रिणी करन राज्य के दुरस्त जेम अंतीम छोर पर इस्थित जीला भी घवाण नियालेों तो दस अत्रिक्त जीला हैं 70 नियालेों की स्थापना है तू 350-17 करोड का प्रावधान के अगया जिला मुंगेली में फास्ट ट्रेक कोट की स्थापना के लिए नौ पदों का स्रीजन और इस कोट की स्थापना का प्राउधान किया गया है कटगोरा जिला कोरबा में परिवाड नियालय की स्थापना के लिए उन्निस पदों का स्रीजन किया गया है महा समुन्द हैं जगदलपूर में परिवार नियालाय भवन सचोबईस इस्थानों पर बेवार नियालाय इस प्रकार कुल 26 नियालाय भवनों का निर्मान किया जाएगा इसे तू 30 करोर रुपए का प्रावधान किया गया है नियाई करमचारियों के 289 अवासी भवनों के निर्मान के लिए कुल 21 करोड रुपए का प्रावधान किया गया है उच्च नियालाय भवन में वीडियो कांफ्रेंसिंग बिवस्था ये वीडियो वाल की स्थापना सजेल ये अधिनस्थ नियालयों में लाइव स्ट्रीमिंग ये हम रिकार्डिंग हे तू अत्रिक सेटप ये हम कंप्यूटर उपकरनों की विवस्था के लिए 15 करोड रुपए का प्रावधान किया गया है ऐसा कोई भी भाग नहीं अध्यक्ष माउद है जहां टेक्नलोजी के लिए हमने बजट न दिया इकोट मिसन प्रोजेक्ट के क्रियानवायन हेतू हाडवेर इंजीनियर और डाटा एंट्री आपरेटर के 596 पदों के स्रीजन का प्रावधान किया गया है नगरी सुविधाओं का विकास नगरी छेत्रों में सब के लिए आवास हाउसिंग फर आल योजना अंतरगत एक हजार दो करोड रुपए का प्रावधान किया गया है सारी छेत्रों में बुनियादी सुविधाय प्रदान करने के लिए अमरित मिसन योजना अंतरगत 795 करोड और अधोसरंचना विकास मद अंतरगत 700 करोड रुपए का प्रावधान किया गया है रायपूर यम बिलासपूर में स्मार्ट सिटी के लिए 404 करोड रुपए का प्रावधान किया गया है सालिड वेस्ट मैनेजमेंट के लिए 206 करोड यम यूजड वाटर मैनेजमेंट के लिए 166 करोड तो सिवेश्ट ट्रीट्मेंट प्लाण की स्थापना के लिए 30 करोड रुपए का प्रावधान किया गया है नगरी छेत्र में इस्थित स्लम बस्तियों में स्वास्विधाओं के लिए 300 करोड रुपए का प्रावधान किया गया है नगर पंचायत पुनकूरी, प्रतापकूर, लोर्मी यव मनेंद्रगड में डेनेस सिस्टम यवं सीरेट ट्रिट्मेंट प्लांट की स्थापना के लिए 7 करोर रुपए का प्रावधान किया गया है प्रदेश के 168 नगरी निकायों में इगवर्नेंस के तहर बजट यव अकाउंटिंग मॉडियूल इस्थापित करने के लिए 47 नगरी निकायों में प्रापर्टी सर्वे किये जाने है तू जी आईएस अधारित साफ्ट्वेर निर्माड करने के लिए भी बजट प्रावधा किये गए हैं इससे प्रापर्टी टेक्स की प्राप्तियों में पार्दर्शिता आएगी इन कारियों के लिए 30 करोर रुपए का प्रावधान किया गया है नगरी निकायों में अध्यक्ष महुदय राइपूर में एक नालंदा परिसर बना है एक ऐसा लाइबरेरी जोन की स्थापना की जाएगी और इसके लिए 148 करोर रुपए का बजटी प्रावधान किया गया है सहरों में जल की सुधता के आटोमेटेड जांच प्रदर्शन प्रारंब किया जाएगा रतनपूर और डोंगरगर में पेय जल की गुडवत्ता सुनिश्चित करते हुए ड्रिंग फ्राम टैप वाटर का पाइलेट प्रोजेक्ट सुरू करने किये जाने का निरने लिया गया है। और एक ग्रीन एनर्जी की दिशा में हमारा एक बड़ा कदम होगा। इस्टेट कैपिटल रिजन के क्रित विकास स्योजना तयार करने के लिए पांच करोड रुपए का प्रावधान किया गया है। इस्टेट करोड रुपए का प्रावधान किया गया है। परियटन एवं संस्कृति आम नागरिकों के लिए राज्य में परियटन सुधा बढ़ाये जाने हेतु। मुख्य मंत्री जन परियटन योजना प्रागम की जाएगी। सक्ति पीट परियोजना के अंतरगत प्रदेश के पांच सक्ति पीठों। हर्थात रतनपूर, चंद्रपूर, दंतेवाडा, उदरगड उदरगड इन पांचों इस्थानों के को विक्सित करने के लिए योजना तयार की जाएगी। इसे तु पांच करोड रुपए का प्रावधान किया गया है। विभागवार महत्पूर अभिलेखों को डिजिटल स्वरूप देने के लिए चत्तिदगर वेब अभिलेखागार में जन समानने को सुविधा के लिए उपलब्ध कराये जाएगा। इसे तु तीन करोड रुपए का प्रावधान किया गया है। अध्यक्ष महोदै हमारे वनवाशियों की भासा अधिवासी भाईयों की भासा गुंडी भासा है। गुंडी भासा के विकास है तु हिंदी एवं चत्तिदगरी भासा से गुंडी भासा में अनुवात करने वाले साप्ट्वेर कर निर्मान किया जाएगा। इससे गोंडी भासा की उप्योग को बढ़ावा मिलेगा इसे तु 2 करोड 50 लाख रुपे का प्रावधान किया गया अध्याक्ष महोदे चतिस गड़ में गोंडी हल्वी जैसी आदि भासाएं हैं इन आदि भासाओं के सरक्षन यवं संवर्धन के लिए 36 गड़ आदि भासा परिसत का भी गठन किया जाएगा तु 1 यवं जलवायू परिवर्तन तेंदू पत्त संग्रहकों को प्रती मानक भोरा 4,000 रुपए से बढ़ाते हुए 5,500 की दर से संग्रहर सुर्थ का भुपतान किया जाएगा वन छेत्रों में इको टूरिजम को बढ़ावा देने के लिए नई निती जारी की जाएगी वारिजिक व्रिक्षा रुपण को बढ़ावा देने के लिए पिसान व्रिक्ष मित्र योजना प्रारम की जाएगी इसके अंतरगत नीजी भूस्वामी यम सास्की यम अर्ध सास्की संस्थाओं को मारिजिक व्रिक्षा रूपन के लिए सायता अनुदान प्रदान किया जाएगा इसे तू 60 करोर रुपए का प्रावधान किया गया प्रदेश के वनों के संरक्षन यम समवर्धन से जुड़े कादियों के क्रियानवयन है तू कैमपा योजना में 1000 करोर रुपए का प्रावधान किया गया वार्षिक का रियोजना के नुरूप वनों के प्राकृतिक पुनुरुत पादन हेतू दो सो चालिस करोड रुपए का प्रावधान किया गया है तेंदू पत्तर संग्राहक परिवार के सदस्यों को चरण पादुका वित्रित करने हेतू 35 करोर रुपए का प्रावधान किया गया लेमरू हाथी रिजर परियोजना अंतरगर फल्दार प्रजातियों का ब्रिक्षा रूपन चारागाह विकास जल क्यू प्लब्धता तथा हाथी मानाव द्वंद के कुसल प्रबंधन के लिए रैपीड रिस्पॉंस टीम के गठन और अन्य कादियों हे तू 20 करोर रुपए का प्रावधान किया गया बार नावा पारा अभ्यार अन्य में परियतन सुईधाओं के विकास हे तू एक करोर रुपए का प्रावधान किया गया विभाग के कादियों का वेब या मोबाइल बेस प्रेटफार्म तयार किये जाने की उद्देश से प्रशाशन सुद्रीरी करण योजना अंतरगत 14 करोर 70 लाख रुपए का प्रावधान किया गया है वन विभाग दोरा किये जाने वाले लकडियों की निलामी के लिए आनलाइन आक्सन पोर्टल का उप्योग सुनिश्चित किया जाएगा सिख्षित प्रदेश विक्षित प्रदेश राष्ट्री सिख्षा निती 2020 को ततपरता से लागू किया जाएगा चरण बद धरूप सी इसका क्रियानवायन करते हुए प्रदेश के बच्चों यम युवाओं को उनकी विशिष्ट योग्यता के अनुरूप विकास के अवसर प्रदान किये जाएगे दिजिटल यम आर्टिफिस्यल इंटिलिजेंस आधारित इको सिस्टम के माध्यम से सिख्चा की विवस्ताओं को प्रोशाहित किया जाएगा सिख्चकों की भरती नंपद इस्थापना के लिए पोर्टल अधारित पारदर्शी विश्वस्नी और सुगम विवस्ता लागू की जाएगी राश्टिय सिख्चानिती 2020 के प्रावधानों के अनुरूप रिसर्च, इन्नोवेशन, गुरुवत्ता उन्नेयन, आधिकारियों के लिए छत्तिगर हायर एजुकेशन मिशन का गठन किया जाएगा राश्टिय सिख्चर पर इस्थापित भारतिय प्रवध्यों की संस्थानों की भाती प्रदेश के विविन छेत्रों में चरण बद्ध तरीके से छत्तिगर प्रवध्यों की संस्थानों की इस्थापना की जाएगी पंदित रविशंकर शुक्र विश्चुविद्यालय रायपूर में स्टाट अप इन्नोवेशन यम रिसर्च को बढ़ावा देने के लिए सेंट्रल इंस्टूमेंटेशन फेसलिटी का उन्यान किया जाएगा इसे तू दो करोर रुपए का प्रावधान किया गया है सहीद महेंद्र कर्मा विश्चुविद्यालय बस्तर में 20 नवीन सिक्षण विभाग में 33 नवीन इसनातक एवं इसनातक उत्तर पाठिकरम प्रावधान किया गया है इसे तू बजट में प्रावधान किया गया है 20 करोर तर अन्य निर्मार कारियों के लिए 10 करोर 50 लाख रुपए का प्रावधान किया गया है 15 सास्की महाविद्यालयों में इसनातक इस्तर के नवीन विशय और संकाय खोले जाएंगे 22 सास्की महाविध ज्यालेओं में इसनातकोत्तर इस्तर के नवीन विशय प्रागम किये जाएंगे सूरजपूर, गरियाबन, कॉंडा गाओं, सुक्मा यवं बलरामपूर में जिला सिक्षा यवं प्रसिक्षर संस्थान डाइट की स्थापना की जाएगगा भवन विहीन 57 सास्की हाई स्कूलों यव 49 सास्की हाई स्कूलों के भवनों का निर्मान किया जाएगा इसके लिए बजट में 100 करोड रुपए का प्रावधान किया गया है नवा रायपूर अटल नगर में संगीत महाविध्यालय यव ग्राम बेंदरी विकास खंट अभनपूर में जिला रायपूर में सास्की महाविध्यालय प्रावधान किया जाएगा इसे तु भी बजटी प्रावधान किया गया है नवारायपूर अटलनगर में लाइबली हुट सेंटर अप एक्सिलेंस की स्थापना की जाएगी पिपरिया जीला कबीर धाम में नवीन अध्योगीक प्रसिक्षान संस्थान की स्थापना की जाएगी इसके लिए एक करोड रुपए का बजट प्रावधान की जाएगी विध्यार्थियों एवं आम जनता में विज्ञान के प्रती रुची उत्पन करने विज्ञान के मुल्भुस इध्धानतों को समझने के उद्देश से राजधानी में साइन्स सिटी की स्थापना की जाएगी इसके लिए 34 करोड रुपए का प्रावधान किया गया है खगोल विज्ञान की लोग प्रियता को जन मानस तक पहुँचाने के उद्देश से सूरजपुर जिले में एश्ट्रो पार्थ की स्थापना की जाएगी इसके लिए 2 करोड रुपए का प्रावधान किया गया है स्वास्विधाओं का सुद्रिधी करण प्रदेश के बिपेल परिवारों को 5 लाग तक और एपेल परिवारों को 50 लाग तक नहिसूल का स्वास्थ स्विधाद लेने के लिए अईश्मान कार्ट जारी किये जाएगी इसके लिए अईश्मान भारत प्रदान मंत्री जन आरोग्य योजना के साथ सहीद वी नरायाट सिंग अईश्मान स्वास्थ योजना संचालित की जाएगी इसके लिए 1500 करोड रुपए का प्रावधान किया गया है स्वास्त संबंदी विभिन्य कारिक्रमों के क्रियानवयन हेतू राष्ट्रिय स्वास्त मिसन योजना में 1821 करोड रुपए का प्रावधान किया गया है अध्यक्ष महदय प्रदेश का प्रसिद्ध मेडिकल कॉलेज है बिलासपूर का छत्तिगर इंस्टिट्यूट अप मेडिकल साइंसे इसका भवन जरजर होकर बरसों से चला आ रहा है छत्तिगर अविज्ञान संस्थान बिलासपूर के नव निर्मान के लिए 700 करोड अंभि कापूर मेडिकल कॉलेज के सांस्स्थान की तर्जपर में चिकिस्ता सुईधाओं का विकास किया जाएगा इसके लिए 50 करोड रुपए का प्रावधान किया गया है राज्य के हस्पतालों को गुरुवत्ता उन्नेयन की दृष्टी से राष्टिय गुरुवत्ता आस्वासन मानक NQA सर्टिफिकेशन कराया जाएगा इसे तू 12 करोड रुपए का प्रावधान किया गया है राजनान गाव मेडिकल कॉलेज में ट्रामा सेंटर की स्थापना है तू 2 करोड सतर लाख रुपए का प्रावधान किया गया है नमीन पांच जीले, खैरागड छुई खदान गंड़ाई, मनेंद्रगड भरतपूर चीर्मिरी, सारंगड बिलाईगड, गौरेला पेंडरा मर्वाही यवं सक्ती में सिविल सर्जन सा अस्पताल अधिक्षक यवं मुख्यची किस्यम स्वास्त अधिकारी कायलेओं की अपना की जाएगी, बस्तर में नर्सिंग कॉलेज की स्टाप कोर्टर हेतू भी इस बजट में प्रावधान किया गया है, डिकेस के सुपर स्पेसिलिटी हॉस्पिटल रायपूर यम फीजियो थरिपी महाविध्याला रायपूर में छात्रा वास निर्मार हेतू दो करोड रुपय का प्रावधान किया गया है 300 प्रात्मिक स्वास्थकेंद्र, 25 जीला चिकिस सालेओं कम 48 क्रिया सील फर्स्ट रिफ्रल यूनिट के लिए लएब टेकनीशन के 373 पदों का प्रावधान इस बजट में किया गया है प्रात्मिक स्वास्त केंद्र खडगवा जिला मनेंद्रगर चीर्मिरी भरतपूर को सामुदाइक स्वास्त केंद्र के रूप में उन्नेयन के लिए 37 पदों का प्रावधान किया गया है उप स्वास्त केंद्र गोलावन जिला कुंडा गाउं को प्राथ्मिक स्वास्त केंद्र में उन्नेहतु बारा पदों का प्रावधान किया गया है सिविल अस्पताल कुरूद जिला धमतरी को 50 बिस्तर अस्पताल से 100 बिस्तर अस्पताल में उन्नैन किया जाएगा 15 नवीन प्रात्मिक स्वास्त केंद्रों की स्थापना की जाएगी इसके लिए 276 नवीन पद स्रीजन का प्राउधान किया गया है सहरी स्वास केंद्रों में फिजियो थेरिपी, मांसिक स्वास, नसा मुक्ती तथा योग संबंधी परामर्श सेवाओं के लिए मुख्य मंतरी सहरी स्वास कारिक्रम अंतरगत तीन करोड़ पचास लाक रुपए का बजटी प्रावधान किया गया है मनेंद्रगड, सूरजपूर, बलरामपूर यव कॉंड़ा गाओं में जिला अईरुवेद कारियालाय प्रारंभ किये जाएंगे छै आईरुवेद अउस्धालाय रतनपूर, जिला कोरिया, सेमरिया, जिला रायपूर, निकूम, जिला दूर्ग, चित्रकोर, जिला बस्तर, सूपे बेड़ा, जिला गरियाबन, तथा रेरुमा खुर्द, जिला रायगड में खोले जाएंगे जीरा अईरुवेद कारियला सूरजपूर में दस बिस्तर के क्वाली क्लिनिक की स्थापना की जाएगी भुमिहीन क्रिशी मजदूरों, स्रमिकों, निराश्रितों यवं दिव्यांगों की सहायता भुमिहीन क्रिशी मजदूरों की सहायता है तु दीन द्याल उपाध्याय भुमहीन, क्रिशी मजदूर, कल्यार, योजना, प्रारम्भ करने का इस बजट में प्रावधान किया गया है जो मोधी की गरांटी का हिस्सा है इसके अंतर अगर प्रत्येक परिवार को प्रत्य वर्ष 10,000 रुपए की आर्थिक सहता दी जाएगी इसके लिए इस बजट में 500 करोड रुपए का प्रावधान किया गया है असंगठित स्रमिकों, असंगठित सफाई कर्मकारों, ठेका मजदूरों, घरेलू कामकाजी महिलाओं एवं हमालों के कल्यार हे तु अतल स्रम ससक्तिकान योजना की सुरुवात की जाएगी इसके लिए 123 करोड रुपए का बजटी प्रावधान किया विभाग द्वारा असंगठित स्रमिकों के पंजेयन एवं योजनाओं के क्रियानवयन के आनलाइन मॉनिटरिंग हे तु स्रमेव जैते पोर्टल आरंभ किया जाएगा पोर्टल के विकास हे तु 2 करोड रुपए का प्रावधान किया गया है निरास्रितों, वृद्ध जनों, दिव्यांगों, विध्वा एवं परित्यक्ता महिलाओं को पंजेयन योजनाओं का लाब देने के लिए 1,400 करोड रुपए का प्रावधान किया गया है इससे लगभग 23 लाग हिद्गाहियों को समाजिक सुरक्षा पंजन का लाब मिल पाएगा प्रदेश के दिव्यांगों के समाजिक समावेश सुनिश्चित करने के लिए सार्वजनिक इंफ्राइस्ट्रक्चर को दिव्यांग अनुकूल बनाने के प्रती भी इस बजट में बजटी प्रावधान किये गए है बारिज एवं उद्योग भी भाग वर्तमान उद्योग निती की समिछा करके नई उद्योग निती जारी की जाएगी इसमें राज्य में उपलब्ध क्रिसी उत्पाद, वनोपज एवं खनीज संपदा तर रोजगार मुलक उद्योगों की स्थापना का ध्यान रखा जाएगा और नए उद्योगों को बढ़ावा देने के सांस साथ गोर सेक्टर में पूर्वसे कारियरत उद्योगों के छमता विकास के लिए भी अनुकूल आउसर प्रदान किये जाएंगे प्रदेश में आर्थिक और अत्याधुनिक इंफ्राइस्ट्रक्चर से युक गोर्भा विलासपूर इंडस्ट्रियल कोरिडोर के लिए राष्टी राजमार्ग के निकट के छेत्रों में उपलब्ध उप्युक्त सास की भूमी पर अद्योगिक छेत्रों का विकास किया ज करोड लागत पूंजी अनुदान है तू दो सो करोड और ब्याज अनुदान है तू पचास करोड रुपए का प्रावधान किया गया है युवाओं को स्वरोजगार उपलब्ध कराने के लिए मोदी जी की गारंटी के तहथ 36 गर उद्यम करांती योजना प्रावध की इस्थापित करने यहम राज्य में एक सम्रिद नवाचार परिस्तिकी तंत्र तयार किया जाने है तू इस्टार्ट अप सब्मिट का आयोजन कर किया जाने का भी इस बजट में प्रावधान किया गया है जीला कोरवा में एलुमिनियम पार्क की स्थापना किया जाने है राजधानी में राष्टी इस्तर पर जो यूनिटी मॉल का कॉंसेप्ट है उसी तरह का यूनिटी मॉल रायपूर में इस्थापित किया जाएगा इस्थानी उत्पादों को बढ़ावा देने के लिए इसकी लागत लगभग 200 करोड रुपए होगी और इसके लिए 80 करोड रुपए का इस बजट में प्रावधान होगा पचास पतिसस सेंटर से मिलेगा उर्जा विभाग पांच एच्पी तक के क्रिशी पंपों को वार्षिक 7500 यूनिट तक निसुल्क बिद्दुत प्रदाय हेतू 3500 करोड रुपए का प्रावधान किया गया है योजना में 6,96,000 क्रिशी पंपों को लाब मिलेगा हाब बिजली बिल योजना अंतरगत 43,34,000 घरेलु उभोगताओं को 400 यूनिट की खपत तक हाब बिजली बिल योजना का लाब प्रदाय किया जा रहा है इसके लिए 1274 करोड रुपए का प्रावधान किया गया है क्रिशी पंपों के उर्जी करण हे तू 200 करोड रुपए का बजटी प्रावधान किया गया है क्रिशकों को सीचाई की सुविधा हे तू सोलर सीचाई पंपों की स्थापना हे तू 670 करोड रुपए का बजटी प्रावधान किया गया है बिपेल उभोकताओं को प्रतिमा 30 यूनिट की खपत पर नीसुल्क बिजली प्रदाय की जाती है इसे तु एकलबत्ती कनेक्शन योजना अंतरगत अनुदान मद में 540 करोड रुपए का प्रावधान किया गया है सवर सामुदाइक सिंचाई योजना अंतरगत 795 हेक्टेर क्रिशी भूमी को सिंचित करने के उद्देश से 30 करोड रुपए का प्रजटी प्रावधान किया गया है आईटी अधोसरंचना जम आईटी इनेबल सर्विसेश प्रशासनिक कारियों में तेजी सास्की धन के कपटपून समवेवहार पर रोग तथा सासन में पात दरसिता लाने के लिए आईटी अधोसरंचना का तेजी से विकास किया जाएगा राजधानी मुख्याला से लेकर ग्राम पंचायत इस्तर तक प्रशासनिक कारियों में आईटी इनेबल सर्विसेश को बढ़ावा देने के लिए सभी विभागों में कुल मिलाकर दो सो चैसट करोड रुपए का प्रावधान किया गया है यह हमारी रड़नीती का एक में किया गया है ताकि टेक्नोलाजी रिलेटेट चीजों को अच्छे तरीके से इंप्लिमेंट किया जा सकता है राजधासन द्वारा संचालित सभी प्रमुक जनकर लियारकारी योजनाओं की एक जाई मॉनिटरिंग अटल डेसबोर्ड के माध्यम से की जाएगी इसके लि राजध की 9804 ग्राम पंचायतों को अप्तिकल फाइबर केबल से जोड़ा जा चुका है इसके रख रखाव एवं संचालन के लिए 66 करोड की पुल निधी के गठन का प्रावधान किया गया है एक इकित ई-प्रोक्योर्मेंट परियोजना के नवीन संसकरन हेतु 15 करोड र एक हजार ग्राम पंचायतों में वाई-पाई की सुविधा के लिए पी-एम वाड़ी परियोजना अंतरगत 37 करोड रुपए का प्रावधान किया गया है सासन के विभिन विभागों द्वारा उप्योग किये जा रहे ई-परिसंपत्ती, मोबाईल एप यम वेबसाइड की साइबर सुरक्षा हेतु अवश्यक जाच यम सर्टिफिकेशन की विवस्था की जाएगी अधोसरंचना निर्मान प्रदेश में अधोसरंचना विकास जम पूंजी गत व्याय को प्रोसाहित करने के लिए लोग निर्मान विभाग के लिए 8,000 करोड रुपए के प्रावधान सहित कुल 22,300 करोड रुपए का पूंजी गत मद में व्याय का प्रावधान इस बजट कैटेक्स में 12% की ही वृद्धी हो रही थी राज्य मार्गों के निर्मार है तो 190 करोड मुखे जीला सडगों के निर्मार है तो 390 करोड ग्रामिर मार्गों के निर्मार है तो 747 करोड अनुसुची जन जाती बहुले छेत्रों में सडगों के निर्मार है तो करोड, सहरी चेतर के मार्ग हेतू 50 करोड, व्रियद एवं मध्यम्पुनों के निर्मार हेतू 244 करोड, रेलवे ओवर बृज निर्मार हेतू 50 करोड रुपए का प्राहोधान किया गया है सहरी एवं ग्रामीर छेत्रों में पूल 1690 नमीन निर्मान कार्य प्रस्तावीत हैं इसमें 1268 सड़क कार्य हेतू 737 करोड तीन सो उन्चास ब्रियाद एवं मध्यम पूल निर्मार हेतू 175 करोड तो 55 भावनों के निर्मार हेतू 20 करोड रुपए का प्रावधान किया ग करन जम अन्चास्छाओं को निर्मित करने के लिए 30 करोड रुपए का प्रावधान किया गया है जासपूर हवाई पटी नम्हें सुध हार हेतू 16 करोड 20 लाख रुपए का बजटी प्रावधान किया गया है रेल लाइनों के लिए भी इस बजट में बड़े प्रावधान किये गये हैं जिला मनेंद्रगड चिर्मिरी भरत्पूर यम जिला कोरिया अंतरगड सहरों के विकास और इस्थाइत्व के लिए रेलवे से दोंगरगड रेल लाइन डिर्मार्ट को तिब्रगती से किये जाने हेतू रासी 300 करोड रुपए का बजटी प्रावधान किया गया है कर प्रणाली का सुद्रिणी करण कर प्रसासन में मजबूती तम पारदर्सिता लाने के लिए सभी विभागों में IT टूल्स की सहायता ली जाएगी कर प्राप्तियों में सुधार हेतू निगरानी तंत्र को भी मजबूत बनाया जाएगा राज्य की राजस्व प्राप्तियों का प्रमुक्ष्रोथ वस्तु एवं सेवाकर Goods and Services States State GST है वस्तु एवं सेवाकर के संकलन में सुधार एवं पारदर्सिता के लिए राज्य मुख्यालय में Business Intelligence Unit की स्थापना की जाएगी इसमें Artificial Intelligence यो Machine Learning का उप्योग करते हुए Data Driven Fraud Analysis सहीद राजस्व समर्धन के अन्य उपाई सुनिशित किये जाएगे इस हैतु इस बजट में 9 करोड 50 लाख रुपए का प्रावधान किया गया है GST संबंधी अपीली मामलों के त्वरित नीराकरण हेतु अधिकरण की स्थापना के लिए 5 करोड रुपए का प्रावधान किया गया है आब कारी करावंचन के प्रक्रणों पर नियंत्रन हेतु प्रसासनिक विवस्था सुद्रिन की जाएगी इसके लिए विभागी पदों में ब्रिद्धी निद्यक्षन हेतु वहन विवस्था मॉनिटरिंग हेतु कम्प्यूटर उपकरण इत्यादी के लिए 3 करोड 88 लाक रुपए का बज़ती प्रावधान किया गया है भूमे एवं भावनों का हस्ता अंतरार अन्य विविद पंजिक्रिस सम्वेवार हेतु राष्ट्री समान्य दस्तवेज पंजिकरण पनाली NGDRS साफ्टवेर का वुपयोग सभी जीरों में लागुप किया जाएगा इससे धोखादड़ी एवं बेनामी इलेन देन की प्र द्धि होगी इसके लिए दस क्रोड रुपय का बजटी प्रावधान किया गये वर्स दौजार चोबीस-प्थी lyumes का बजट अन्युमान अध्यक्ष महद है मैं वर्स दौजार चोबीस-प्थी思 का बजट अन्युमान सदनं के समखश परश्तूत करता हूं वर्स2045 में कि पिछले पांच वर्सों में बजट के साइज का जो अवसत ग्रोध था वो आठ प्रतिसत था जबकि पिछले बजट की तूलना में इस बजट में हम 22 प्रतिसत की व्रिद्धी बजट के आतार में कर रहे हैं कर प्राप्तियों में राज्जी की राजस्व प्राप्तियां 68,400 करोड केंद्र से प्राप्तियां 57,500 करोड यम पूंजिगत प्राप्तियां 21,600 करोड रुपए अनुमानित है वर्ज दोजार 24,25 के लिए विनियोग का आकार 1,6,568 करोड का है सकल वियसे रिनो की अदाइगी यम पुनर प्राप्तियों को घटाने पर सुद्ध वियाए 1,47,446 करोड अनुमानित है राजास्व यम पूंजी गत वियए 22,300 करोड रुपए का हुगा वर्ज 2023 पूंजी गत प्राप्तियां 18,660 करोड था वर्ज 2024 प्रुपचिस में 22,300 करोड रुपए का बजटी प्राप्तियां किया गया है जो गत वर्ष की तूलना में 20% अधीक है प्रदेश में अनुसुचित जनजाती वर्ग के विकास के लिए आदिवासी उप योजना मद में 33 प्रतिसत चम अनुसुचित जाती विशेज घटक योजना मद में 13 प्रतिसत रासी का विशेज प्रावधान किया गया है वर्ष 2024-25 के विजट में समाजीक छेतर के लिए 45 प्रतिसत आर्थिक छेतर के लिए 35 प्रतिसत यम समान सेवा के छेतर के लिए 20 प्रतिसत का प्रावधान किया गया है राज कोशी इस्थिती जक्ष महदे हमारी सरकार द्वारा राजस्व संग्रहन के लिए आधुनिक तक्निकों का उप्योग तता प्रसासन को सरल यम पारदर्सी बनाने की उपाय किये जा रहे हैं इससे बिना कोई नया कर अधिरोपित किये राज्य के स्वयम के राजस्व में 22 प्रतिसत के व्रिद्धी का हमने बड़ा लक्ष्य रखा रहे हैं 17 दिसम्वर 2018 की स्थिती में राज्य का कुल रिंड भार 41,695 करोर रुपया था जो विगत 5 वर्सों के दावरान लगव 99,520 करोर रुपय हो गए इस परकार राज्य निर्माण के पश्चात 18 वर्सों में लिये गए रिंड से भी अधिक रिंड पिछली सरकार द्वारा केवल 5 वर्स के दावरान लिया गया जन्वरी 2024 की स्थिती में राज्य का कुल रिड भार राज्य के सकल घरिल उत्पाद के साज जिरिपी की तूलना में 18 प्रतिशत है वर्स 2024 में राज्य का सकल वित्तिय घाता 19,696 करोड रुपे अनुमानित है जिसमें केंद्र से पुझीगत व्याय हेतू विशे सहायता रिंड 3,400 करोड रुपे सामील है भारत सरकार के निर्देश अनुसार ये राज्य के वित्तिय घाते का भाग नहीं है अता इसे कम करने पर राज्य का सुध्य वित्तिय घाता 16,292 करोड रुपे होगा जो राज्य के जीडिपी का 2.9 प्रतिसत है इस प्रकार एफार बियेम एक्ट में निर्धारित 3 प्रतिसत की सीमा के भीतर है राज्य की कूल राजस्तो प्रतियां 1,25,900 करोड रुपे यम कूल राजस्तो भी एक लाग 24,840 करोड रुपे है अता वर्स 2024-25 में राजस्तो आधिक 1060 करोड रुपे का होगा अर्थातिया बजट रिवन्यू सर प्लस राजस्तो आधिक के वाला बजट है कर प्रस्ताव अध्यक्ष महदै वर्स 2024-25 के लिए कोई नया कर प्रस्ताव नहीं है नहीं करों की दर में कोई बृद्धी का कोई प्रस्ताव अध्यक्ष महदै भारत के यसस्वी प्रधान मंत्री स्री नरेंद्र मोदी जी की अगवाई में भारत आज विश्व गुरु की भूमिका में पुना आ गया है आज हम विश्व की पाच्वी सबसे बड़ी अर्थ विवस्था बन चुके हैं केवल दस सालों में ग्यार्वे इस्थान से आगे बढ़ते हुए हमने पाच्वे इस्थान तक की छलांग लगाई है कभी बीच में साफ सपेरों के देश की दुर्भागी जनक पहचान बना दिये गए भारत को आज विश्व महासक्ती के रूप में देखा जा रहा है हम्रित काल में अगले पांस सालों के भीतर ही मोदी जी के नित्रित में हम विश्व की तीसरी सबसे बड़ी अर्थविवस्था बनने की और अग्रसर है हम ना केवल इस विकास के भागीदार हैं बलकि इस विकास में हमारा बढ़ चरकर योगदान भी अपिक्षी था भले ही हमने अनेक इतिहासी कुप लब्धियां हासिल की हैं लेकिन अध्यक्ष मोदय यह समय रुकने का नहीं है मोदी जी के सब्दों में कहूं तो यही समय है सही समय है जब हम कमर कसकर माभारती और छतिरगर महतारी को उसके पुरा वैभा के पुनर इस्थापना हेतू चल रहे महायग्य में भागिदार बने भरे ही हमने बहुत कुछ हासिल किया है लेकिन अभी भी बहुत कुछ प्राप्त करना सेस है यह समय रुख जाने का नहीं है अध्यक्ष महुदय बलकि देश की प्रगती के साथ चलते रहने का है देश के तेजी से विक्सीत हो रहे राज्यों के साथ सकरात्मक प्रतिसपरधा करते हुए हमारे 36 गड़ को तेजी से आगे बढ़ाने का है अध्यक्ष महुदय हमारी सरकार के फिलासोफी को हमारी सरकार के सोच को हमारी सरकार के दर्सन को मैं कुछ पंक्तियों के माध्यम से प्रगट करना चाहता हूँ गहन सघन मनमोहक वंतरू गहन सघन मनमोहक वनतर मुझको आज बुलाते हैं इन तुक ये जो वादे मैंने याद मुझे आ जाते हैं अभी कहां आराम वदा या मूक निमंतर चलना है अभी तो मुझको मीलो मुझको मीलो मुझको चलना है हमारी हमारी सरकार का ये विजन हद्यक्ष मौद है हम काफी चले हैं इस प्रक्रिया में अनेको लोगों का योगदान रहा है और आगे और दुरुद गती से चलते रहेंगे आधरनी विश्णुदेव साय जी के नित्रित्व में ये पालनहारी सरकार है जो 36 गड़ को नई उचाई पर पहुचाएगी जो 10 लाग 5 लाग करोर के जीडिपी को 10 लाग करोर जीडिपी तक पहुचाने का बड़ा लक्ष लेकर चल रही है जो एक विजन डाकुमेंट एक नॉमबर सन 2024 को प्रस्तूत करने जा रही है अमरित काल 36 गड़ विजन एट 2047 जो विकास सील 36 गड़ को विक्सीट 36 गड़ में परिवर्तित करने वाला होगा अध्यक्ष महदय आदानी मुख्यमंत्री स्विश्णुदेव सायजी के नित्रित में वर्ष 2024 का बजट 36 गड़ की विकास स्यात्रा की दिशा में हमारा पहला कदम है राम काज की नहीं विनों हमें कोई विश्राम नहीं है इस भावना के साथ वर्ष 2024 का वार्षिक वित्तिय भीवरन तता अनुदान की मांगे मैं सदन के समक्ष प्रस्तूत करता हूँ अध्यक्ष महदय जै हिन जै चप्तिस गड़ मैं आई वियक पर समान शर्षा के लिए दिनांग 12 और 13 फरवरी 24 की तिधिया नियत करता हूँ आई वियक पर समलित अनुदानों की मांगों पर कड़ोती प्रस्ता की सूचना सरीवार दिनांग 10 फरवरी 24 को अपराण 3 बजे तक दी जा सकती है कड़ोती प्रस्ताओं के प्रपत सूचना काराले में प्राप्त किये जा सकते हैं अध्यक्षी दिर्खा में विदान सभा के पूर अध्यक्ष श्री प्रेम्प्रकास पांडे जी उपस्तित हैं सदर्ण की ओर से उनका स्वागत करते हैं सबकी कारवाही दिनांग सुम्वार बारा फरवरी दोजार चोबिस को ग्यारा बजी तक के लिए इस्तागित अध्यक्षी दिनांग स्वागत करते हैं चल्लाओ टेंगे